Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं Aniket Aggarwal and daily current affairs में हम पढ़ने वाले हैं Increase in Money Supply को। तो हम Money Supply को इंक्रीज करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं, गवर्नमेंट बहुत कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट ऑफ स्टेट्स कोशिश कर रहे हैं ताकि इकोनॉमी को हम बूस्ट कर सकें। इकोनॉमी बूस्ट होगी तो उससे पैसा बढ़ेगा, लोगों के हाथ में परचेजिंग पावर आएगी एंड अल्टीमेटली डेवलपमेंट होगी, और जो आपकी इकोनॉमी स्लो डाउन हुआ बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन, उस चीज़ को हम मिटिगेट कर पाएंगे, कम कर पाएंगे। तो यही सब हमें समझना है, क्या क्या स्टेप्स गवर्नमेंट ले रही है। तो ये आपके प्रीलिम्स और मेंस दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है, प्लस ये स्टैटिक पोर्शन से भी काफ़ी ज़्यादा लिंक है। जी एस थ्री के अंदर ये क्वेश्चन आपका फॉल करेगा। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। साथ ही आप मुझसे Telegram पे जुड़ सकते हैं। मेरा Telegram ग्रुप है स्टडी टाइम वाई टी और मेरा Telegram चैनल है अनिकेत सर, और ये Unacademy का Telegram चैनल है। ये Unacademy का समिट 2020 हो रहा है, इसके बारे में कुछ जानकारी है जो तीन दिन छब्बीस, सत्ताईस और अट्ठाईस जून को आपको छप्पन टॉक्स और पैनल डिस्कशंस होंगे, जिसके अंदर छप्पन आइकॉनिक स्पीकर्स आएंगे, जैसे कि आपके शशि थरूर जी हो गए, किरण बेदी जी हो गई, कपिल देव, एक्स प्रेसिडेंट हमारे प्रणब मुखर्जी, राजकुमार राव, जयराम रमेश जो कि इकोनॉमिस्ट भी हैं और एमपी भी हैं, एंड इसी तरीके से और बड़ी बड़ी हस्तियां जो हैं वो आप लोगों को जो है मार्गदर्शन करेंगी। तो ये बहुत अच्छा इंटरैक्टिव आपका सेशन होने वाला है, इसको आपको ज़रूर अटेंड करना चाहिए। एंड सबसे बड़ी बात, ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपको डायरेक्टली Unacademy की साइट पे जाके इसके लिए रजिस्टर कर सकते हो। इस सेशन को लगाने के बाद आपको पता चलेगा कि आपको यूपीएससी क्यों करना चाहिए, किस तरह से आप प्रिपेयर कर सकते हो और Unacademy किस तरह से आपकी हेल्प कर सकता है। और इसके जो कुछ पॉइंट्स हैं वो हम वीडियो के एंड में भी देखेंगे। एंड इसके बाद आप किस तरह से लीडर बन सकते हैं, अगर आप फेल हो गए हैं तो आप आफ्टर फेल फेलियर को एज अ स्टेपिंग स्टोन कैसे ले सकते हो, एक सीढ़ी की तरह उससे आगे कैसे बढ़ सकते हो। एंड इसके अलावा भी चौंतीस के करीब आपकी वर्कशॉप्स और डिस्कशंस होंगी, तो बहुत ही इंटरैक्टिव और बहुत ही अच्छा आपके लिए एक्सपीरियंस रहेगा। According to the recent RBI data, Reserve Bank of India's data, the uncertainty caused by COVID nineteen pandemic has led to surge in money supply. तो हमारा जो कोविड नाइन्टीन का पैंडमिक हुआ था, उसके बाद लॉकडाउन हुआ था, जिससे इकोनॉमी बहुत ज़्यादा हर्ट हो गई थी, तो अब जो Money Supply है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई है। As per the RBI's data, since the end of March 2020, currency held by public increased by 8.2%. तो जो लोगों ने पैसा होल्ड किया हुआ था उसमें इजाफा हुआ है 8.2% अब पैसा होल्ड कर रहे हैं लोग। M3 क्या होता है? M3 जो है एक Money Supply का टर्म है जिसके अंदर 6.7% का इंक्रीज हुआ है in the first five months of 2020 compared with the same period of last year. This is the highest growth in seven years. तो सात सालों में पहली बार M3 हमारा इंक्रीज हुआ है। तो देख लेते हैं M3 क्या है। तो आप देख सकते हो RBI publishes figures for four alternative measures of money supply. तो आरबीआई चार तरह से Money Supply को बांटता है, M1, M2, M3 and M4। M1 के अंदर क्या आता है? CU plus DD, यानी कि आपके पास कितने नोट्स हैं, करेंसी के नोट्स हैं, और आपके पास कितना डिमांड डिपॉजिट है।
डिमांड डिपॉजिट क्या होता है? सेविंग। आपके जो सेविंग्स बैंक अकाउंट है उसमें जितना भी पैसा पड़ा है वो आप कभी भी मांग सकते हो, तो it is called demand deposit. तो कितना डिमांड डिपॉजिट है और कितना आपके पास कैश पड़ा है उसको हम बोलते हैं एम वन। एम टू हम बोलते हैं एम वन, यानी कि ये तो पूरा ही आ गया, currency plus demand deposit plus savings with the post office savings bank, मतलब कि आपका पीपीएफ या किसान विकास पत्र। इस तरह की जितनी भी चीजें हैं जो पोस्ट ऑफिस सेविंग स्कीम में आती हैं वो सारी भी इसमें अगर हम जोड़ देंगे, जो कि आप इकट्ठे डिमांड नहीं कर सकते लेकिन आप तुड़वा सकते हो, तो वो हो जाएगा आपका एम टू। फिर आ जाता है एम थ्री। एम थ्री के अंदर एम वन पूरा आ जाएगा, इसके अंदर पीपीएफ वगैरह नहीं आएगा, लेकिन इसमें क्या आएगा? Net deposits of commercial bank. Time deposit कौन सा हुआ? फिक्स डिपॉजिट या एफडीआर, फिक्स डिपॉजिट रिसिप्ट्स। तो जितना भी आपने फिक्स डिपॉजिट करा रखा है, अगर आप उसको नोट्स और आपके सेविंग्स अकाउंट के डिपॉजिट्स में जोड़ दो तो वो आपका एम थ्री बन जाता है। तो M one, M two and M three. हमारी बात हो रही थी एम थ्री की। एम थ्री क्या है हमारा? एम थ्री है आपका सेविंग्स का पैसा, ये देखिए। इसके अलावा आपका करेंसी जो आपके पास घर में कैश पड़ा है, एंड उसके अलावा आपका तीसरी चीज है आपकी एफडी कितनी बड़ी है। तो हम यहाँ पे एम थ्री में क्या लिख सकते हैं? आपका कैश आपके घर में जो है, आपकी जो एफडी है और आपका जो सेविंग्स का बैलेंस है, इन तीनों को अगर आप जोड़ देते हो तो क्या बन जाएगा? एम थ्री बन जाएगा। So M3 money supply is increased by 6.7% in the first 5 months of 2020 compared to the same in the last year. This is the highest growth in 7 years. तो सात सालों में ये पहली बार हुआ है कि इंक्रीज हुआ है। Currency in circulation which is measures money with the public and in the banks has also surged. तो जो लोगों के हाथ में पैसा है और जो बैंकों के अंदर पैसा है उसमें इजाफा देखने को मिला है। However, the savings and current account depositors decreased by 8%. लेकिन जो सेविंग्स अकाउंट है और करंट अकाउंट के अंदर जो पैसा जा रहा है वो डिक्रीज हुआ है। So gross capital formation has also decreased by 7%. तो ऑफकोर्स इकोनॉमी डाउन है तो कैपिटल तो नई कहां से ही बनेगी, तो इसमें भी डिक्रीज हमें देखने को मिला है 7% का। रीजंस की बात करें तो recent increase reflects higher cash withdrawals by depositors. तो इसका मतलब लोगों के हाथ में कैश ज्यादा हुआ है। ऑफकोर्स हमने देखा यहाँ पे कैश इंक्रीज हुआ है तो कैश जो है ज्यादा आया है, लोगों ने कैश काफी ज्यादा लिया है, बैंकों से विड्रॉ कर लिया, एटीएम से विड्रॉ कर लिया एंड सो ऑन, क्योंकि पैंडेमिक है, पता नहीं दोबारा पैसे मिले ना मिले या कोई बैंक की स्कीम चेंज हो जाए and so on. To the meet the needs of during the lockdown period and also safeguard themselves against salary cut और जॉब लॉसेस। तो हो सकता है सैलरी में कोई कट हो जाए, कोई बैंक कुछ पंगा ना पार दे, कोई लोन का दिक्कत ना हो जाए, कोई जॉब लॉस ना हो जाए, तो इसलिए लोगों ने पैसा इकट्ठा करके घर पे रखना शुरू कर दिया है। तो कैश होल्डिंग्स इसमें हमें देखने को मिलती हैं। A rise in the money supply usually is seen as a leading indicator of growth in consumption, business investment, but due to COVID-19 pandemic, the rise is time is unlikely to boost either. तो बेसिकली जब हम देखते हैं कि किसी भी तरह का मनी सप्लाई इंक्रीज हो रहा है, चाहे एम वन इंप्रूव हो रहा है या एम टू या एम थ्री, तो उस केस में हमारी इकोनॉमी जो है वो इंक्रीज हो जाती है।
क्योंकि बंदा सोचता है कि कंजम्पशन इंक्रीज होगी, कि भाई बंदे ने कैश निकलवा लिया एटीएम से पाँच हज़ार रुपये, अब वो पाँच हज़ार रुपये खर्च करेगा, चाहे वो होटल में जाए, चाहे वो उसका कोई गेम खेल ले, चाहे वो उसका कोई बिजनेस कर ले, या कोई और लग्जरी खरीद ले, या कुछ भी कर ले। तो बेसिकली क्या है कि वो कंजम्पशन को इंक्रीज करेगा। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार लोग उसको अपनी सेल्फ प्रोटेक्शन के लिए रख रहे हैं कि पैसा खत्म ना हो जाए, इमरजेंसी में जरूरत ना पड़ जाए, इसलिए लोग इकट्ठा कर रहे हैं पैसा। तो कोई इन्वेस्ट नहीं कर रहा, कोई कंजम्पशन नहीं कर रहा बेसिकली। तो ये आपको याद रखना है। People have curtailed their discretionary spendings as they are not sure of the permanent income. तो लोगों ने अपने जो भी डिस्क्रिशनरी स्पेंडिंग्स हैं, जो लग्जरी आइटम्स पे खर्चा है, वो कम कर दिए हैं कि भाई लग्जरी आइटम्स हो गई, जैसे कपड़े हो गए, या कोई नए जूते हो गए, या कोई और महंगी चीज़ें हो गई, कार हो गया, या कोई टूरिज्म हो गया, and so on. Luxury items पे जो खर्चा है उसे कम कर लिया, और जो नेसेसिटीज़ हैं उसको इकट्ठा कर रहे हैं। तो नेसेसिटीज़ के आइटमें जो हैं उनको रखा रखना, उनको संभाल के रखना एंड सो ऑन, वो सब किया जा रहा है। Lenders too are unwilling to take risk as slowing discretionary spendings slows demand for manufactured and industrial goods. तो जो लेंडर्स हैं वो भी बहुत ज़्यादा जो है अनविलिंग है, वो रिस्क नहीं लेना चाहते कि हम लोन दे दें लोगों को, एंड लोन देने के बाद क्या हो कि जो डिमांड है वो उतनी है नहीं, और उसके बाद मैन्युफैक्चरर्स को प्रॉफिट नहीं होगा, इंडस्ट्रीज को प्रॉफिट नहीं होगा, तो हमारा जो पैसा है वो भी डूब जाएगा। तो बेसिकली जो लोन्स की ग्रोथ है वो भी कम है, लोन कम मिल रहा है इस वक्त लोगों को। Total stock of money in circulation among the public at a particular time is called money supply. उसके बाद Money Supply का मतलब क्या होता है? टोटल मनी कितनी पब्लिक के पास अवेलेबल है उसको हम Money Supply कहते हैं। It needs to be noted that total stock of money is different from total supply of money. तो स्टॉक ऑफ मनी कितना मनी इकट्ठा हुआ हुआ है और टोटल मनी कितना है, वो दोनों डिफरेंट चीजें सेम नहीं होती। Supply of money is only that part of total stock which is held by the public at a particular point of time. तो टोटल का तो मतलब जैसे सपोज करो आपके अकाउंट के अंदर एक लाख रुपए हैं एंड आपके पास अभी कितने हैं पांच हजार रुपए, तो इसी तरह से टोटल स्टॉक का मतलब जो टोटल अमाउंट है और जो आपके पास सप्लाई ऑफ मनी है, मतलब अभी आपके पास कितना अवेलेबल है जो आप खर्च कर सकते हो, तो ये दोनों चीजें डिफरेंट है। टोटल हमेशा ज्यादा होगा। The circulating money involves currency, printed notes, money in deposit accounts and other liquid assets. तो लिक्विड एसेट्स का मतलब क्या होता है? जो जितनी जल्दी कैश बन जाए, अल्टीमेटली कैश ही सब कुछ है। तो हमेशा पैसा कैश में होता है, इसीलिए लोग कैश में, अब पेंडेमिक के टाइम पे भी कैश में रख लें, कल को चेक ना चले, डिसऑनर होने लग जाए एंड सो ऑन। तो लिक्विडिटी का मतलब कोई चीज़ कितनी जल्दी कैश बन सकती है उसको हम लिक्विडिटी बोलते हैं। तो एफडी जो है फटाफट कैश बन सकती है। अच्छा, गोल्ड, गोल्ड सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है। गोल्ड आपका हमेशा कैश बन जाता है, इसीलिए आप देखते हो कि जो पुराने लोग होते हैं, जो आपके बड़े बुजुर्ग हैं, वो हमेशा गोल्ड पे बात करते हैं कि गोल्ड खरीद लो, पैसा फालतू है गोल्ड खरीद लो, बीवी को गोल्ड दिला दो, बच्चों को गोल्ड दिला दो। शादियों में भी गोल्ड यूज करते थे ताकि एक नया कपल है, नई नई शादी हो रही है, उनको सिक्योरिटी हो जाए। गोल्ड है आपके पास, कोई लॉकडाउन हो गया, कुछ हो गया, आप गोल्ड बेच के इमीडिएटली कैश ले सकते हो। तो इसीलिए गोल्ड की बहुत ज़्यादा वैल्यू है।
उसके बाद ये हमें आरबीआई के तीन M one, M four, M three, M four हमने देखा, एम वन हमने देख लिया, इसमें नोट्स और आपके डिमांड डिपॉजिट्स आ जाते हैं। एम टू के अंदर आपके करेंसी नोट्स, डिमांड डिपॉजिट्स के अलावा आपका पीपीएफ आ जाता है। एम थ्री के अंदर आपका एम वन प्लस आपका एफडी आ जाता है, इसके अंदर पीपीएफ नहीं आता। और एम फोर के अंदर आपका एम थ्री आ जाता है, यानी कि आपका करेंसी, डिमांड डिपॉजिट और आपका एफडीआर प्लस आपका बैंक अकाउंट्स भी आ जाता है। तो बेसिकली नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट को छोड़ करके अगर आप सारा कुछ ऐड कर दो, M one, M two, M three को ऐड कर दो, तो वो आपका टोटल एम फोर बन जाता है। तो एम फोर को याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है, इसमें सब आ जाएगा except national saving certificate. C U is currency, इसके अंदर नोट्स भी आते हैं, नोट्स और कॉइन्स दोनों चीजें आएंगी, held by the public, and D D is the net demand deposit by commercial bank, यानी कि आपके सेविंग्स में कितना पैसा है। Net implies that only deposit of the public held by the banks are included in money supply. तो डिपॉजिट ऑफ पब्लिक की बात हो रही है, सिर्फ पब्लिक का पैसा इंक्लूड होगा। Interbank deposits which is a commercial bank holds in other commercial banks is not regarded as part of money supply. तो सपोज करो एसबीआई का एक अकाउंट एचडीएफसी में भी हो या वाइस वर्सा, तो उसको आप यहाँ पे नहीं गिनोगे, पब्लिक का पैसा गिनोगे। M one and M two are known as narrow money, M three and M four are known as broad money. तो एम वन और एम टू जो है उसके अंदर थोड़ी सी चीजें हम इंक्लूड कर रहे हैं तो ये नैरो हो गया, M three and M four इसके अंदर हम काफी ज्यादा अमाउंट इंक्लूड कर रहे हैं तो ये ब्रॉड हो गया, तो नाम से पता चल रहा है। These gradations are decreasing in the order of liquidity. तो ये लिक्विडिटी के हिसाब से हमने की हुई है। तो कहीं दोबारा देखो, कैश और सेविंग्स में जो पैसा आप फटाफट निकाल सकते हो फटाफट कैश हो जाएगा, पीपीएफ भी आप फटाफट उड़वा सकते हो तो थोड़ा सा मुश्किल है तो हो जाएगा। एफडी पुराने टाइम वाली तो टूटती ही नहीं थी, अब वाली जो टूट जाती है लेकिन कई बार फाइन लगता है तो थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया। अच्छा, उसके बाद आपके बाकी सभी तरह के डिपॉजिट भी इंक्लूड करो तो वो तोड़ना और मुश्किल है। तो कहने का मतलब जितना मुश्किल तोड़ना किसी चीज को कैश में कन्वर्ट करना उतना ही ज्यादा उसका रैंक। तो these gradations are in the decreasing order of liquidity. M one is most liquid जैसे मैंने आपको बताया, एंड ईजिएस्ट ऑफ ट्रांजैक्शंस, और एम फोर जो है वो लीस्ट लिक्विड है, उसको तोड़ना बहुत मुश्किल है, कैश में कन्वर्ट करना बहुत मुश्किल है। एम थ्री को हम नॉर्मली यूज करते हैं जब हम Money Supply की बात करते हैं। It is also known as aggregated monetary resources, तो इसलिए एम थ्री सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, आपको जो याद रखना है। ग्रॉस कैपिटल फॉर्मेशन क्या होता है, जो हमने बात की इकोनॉमी का, हमें पता चलता है कि कितनी उसमें कैपिटल फॉर्मेशन हुई, कितना एसेट्स ऐड हुए। तो it refers to the aggregate of gross addition to the fixed assets. तो फिक्स्ड एसेट के अंदर जो जो आपका ऐड हुआ उससे आपको पता चलता है कि आपकी कैपिटल बन गई, plus change in stock during the counting period, और उसके अलावा अगर कोई चेंज हुआ हो स्टॉक्स के अंदर तो। फिक्स्ड एसेट कौन से होते हैं? फिक्स्ड एसेट वो एसेट होता है जैसे कि आपकी लैंड, बिल्डिंग, मशीनरी, इक्विपमेंट्स, जो भी चीज आपको लॉन्ग टर्म में फायदा देगी। तो आपका घर क्या है, आपके लिए फिक्स्ड एसेट है। So with this we have completed the topic. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी एंड समझ में आ गई होगी। Thank you for watching. Prices आप देख सकते हो, अगर आप 24 मंथ्स का प्लान लेते हो तो आपको 67% डिस्काउंट मिल जाता है एंड एडिशनल 10% डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7, तो आपका टोटल अमाउंट 57,600 बनता है। एंड सिमिलरली अगर आप 12 मंथ्स का प्लान लेते हो तब आपको 54% डिस्काउंट मिल जाता है, प्लस आपको 10% एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा यूजिंग द कोड ANI7।
अब आपको ये प्लान क्यों अडॉप्ट करना चाहिए उसके बारे में कुछ एडवांटेजेस देख लेते हैं। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी वो सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं। सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है। तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो courses हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड आईएएस की भी तैयारी कर रहे हैं। अब आईएएस के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक courses देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन, घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे।
इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के पीडीएफ नोट्स दिए जाते हैं। इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एनसीईआरटीज नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया, तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था, तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड ANI7। तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड ANI7। तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.